अपनी पसंदिदा फिल्मों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Play Movies, बेल आइकन को दबाएं अपनी आइकन को देखने के लिए सब्सक्राइब करें अजले, मेरी दवा का वक्त हो गया कम बख़त एक प्याली दूद भी गरब करके नहीं दे सकता, कब चुटे की चान इससे मेरी लिमा, दवा खाले सुदै की दवा दिन चड़े खाओ, तो दवा क्या खाक असर करेगी तू चाहता है कि मैं मर जाओ अभी सुर्य देवता को जगने में काफी समय लगेगा ले, दवा खाले आरमा जाएगा सुबा होने में काफी देर है माँ सुर्य देवता को जगने में वक्त लगेगा अभी सुबै होने में देर है जुबान तो देखो कैसी कैची की तरह चलाता है अब मेरा मूग क्या अता करा है मन्हूस जा कर मेरे बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर अच्छा मा पर तु ये दवा जरूर खा लेना अमर मैंने जो कहा तो सब याद है बिट्या हाँ बैया वो दो मुझे भी जाद है हाँ तो बताओ क्या कहा था गर से सीधा स्कूल स्कूल से सीधा गर रास्ते में कहीं रुखना नहीं एक दूसरे काच छोड़ना नहीं साबाश बहुत बाले बच्चे है चलो अब इस स्कूल को देर ओ रही है हाँ, चलो बटाओ, खाना नहीं पुराए चलो, शाँ बाश टाड़ बढ़े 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 टाड़ जराबे खुसाज, बहारो कमास हो है कितना सुमाना तुम्हारे सिमा कुछी नदर आए मुझी को तो देखूं जमाना जराबे खुसाज, बहारो मास हो है कितना सुमाना तुम्हारे सिमा कुछी नदर आए मुझी को तो देखूं जमाना जर के कितना सुमाना नदर व्कषा ओकषा पुण, जर भी तो खु关 कि जगा तेरे लब क्यों न देखूं ये चहरा ये आचल ये सब क्यों न देखूं मैं जिसका दिवाना, मैं जिसका दिवाना हूँ जरा के खुश्टाश बहारों कमानों है कितना सुहाना तुम्हारे सिवा कुछे नजर आयो मुझे को तो देखूं जमाना अजर आयो मुझे को तो देखूं जर आयो मुझे को तो देखूं मिलाई रखना, मिलाई रखना मेरे देखूं पे लगाई रखना नचल वे कोई चाओं जालम जमाना, ये जालम जमाना जरा देखो सजनी बहारों कमानों है कितना सुहाना तुम्हारे सिवा कुछे नजर आयो मुझे को तो देखूं जमाना जरा देखो सजनी बहारों कमानों है कितना सुहाना तुम्हारे सिवा कुछे नजर आयो मुझे को तो देखूं जमाना भाई साब मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपकी बेटी सुखी रहेगी भाई साब आपकी बेटी राज करेगी राज मैं जी लड़की की किसमत अच्छी हो तो सब ठीक है वरना किसमत तो बहुत बड़ी चीज है भाई साब तो क्या मैं इस रिष्टे को पका समझो मुझे तो रिष्टा मंजूर है लेकिन फिर भी चाहता हूँ कि एक बार लड़की की मर्जी जान लो तो अच्छा है क्यों नहीं क्यों नहीं मुझे आपके जवाब का इंतजार रहेगा अच्छा तो आप एजासत दीची नमस्ते जीती रहो सुखी रहो ज़रा सुनो बेटी ये लोग तेरी शादी की बात करने आये थे मैंने इश्ता मंजूर तो कर लिया है मगर ये साफ कह दिया है कि पक्का जवाब तभी दूँगा जब अपनी बेटी की मर्जी मालूम कर लूँगा अच्छा किया डैडी कि आपने इंसे मेरी मर्जी जानने के बात कर दी मैं ये शादी नहीं करूँगी अरे खाता पीता घराना है इस जबदार लोग है लड़का देखने सुनने न अच्छा है पड़ा लिखा है और क्या चाहिए ये बात नहीं है डैडी तो फिर क्या बात है डैडी राच बहुत अच्छा लड़का है आप भी उसे पसंद करेंगे एक तम सीधा साधा है डैडी हम दोने एक दूसरे से मैंने राच से शादी करने का फैसला कर लिया है अगर आपकी इजाज़त हो तो अरे तेरी खुशी से क्या मुझे कोई बहर है राच अच्छा लड़का है तुझे पसंद है तो मुझे भी पसंद है ओ डैडी मगर एक शर्थ है वो क्या डैडी मैं अपने तजर्वे की आँखों से उसे एक बार देखना चाहता हूं ओ श्योड़डी पिदा जी का स्वरगवास होने के बाद सारी कहानी तुम जानती हो सावितरे मा हैं भाई हैं उनका खयार लगना तुम मुझे अपनी जिम्मेदारियों में शामिल क्यों नहीं कर लेते मैं तो कहती हूं आज ही चल कर डैडी से बात कर लो आज ही कुछ सोचने का मौका तो दो तुम यूँ ही सोचते रहोगे तो डैडी मेरी शादी कहीं और पकी कर देंगे और तुम उनके गने से शादी कर लोगी तुम भी बड़े चालाग हो आच्छे तुम जानते हो कि मैं तुम्हारे बेना किसी से शादी नहीं कर सकती यही तो गड़बड है क्या? कुछ नहीं तुम जानते हो कि तुम्हारे बिना मेरी किस से शादी नहीं हो सकती नौक्टर ने दवा मदल कर दिये मा नहीं बेटा, अब दवा इसे कुछ नहीं होगा, बैच्चा बेटा मा, तुने मुझे बेटा कहा हाँ बेटा, मैंने तुझे अपनी कोक से तु नहीं जन्मा धानी हूँ, लेकिन तुने मेरी सेवा सगे बेटी से भी बढ़कर की है नहीं माँ, ऐसा मत कहें, माँ तु मा ही होती है, तु फिकर मत कर, मैं तेरा इलाज बड़े से बड़े डाक्टर से कराऊँगा, ले अभी तु दवा खाले नहीं, मुझे मेरी फिकर नहीं है बेटा, फिकर है तो तेरे इन दोनों छोटे भाईयों की, तु मुझे वचन दे, आज से तु ही इनकी माँ, तु ही इनका बाप है, बोल दे लू मा, तेरा साया सर पे रहे बस, सब ठीक हो जाएगा, यह मेरी अपने है माँ, मेरा खून है, मैं इनकी खुश्यों के लिए सब कुछ करूँगा, तु मेरे भाईयों के बारे में चिंता मत कर, बस तु ठीक हो जा माँ, ठीक हो जा सावित्री मुझे और बहुत से काम है, मैं फिर मिलूंगा राज से, हो सकता है वो भूल गया हो, तैड़ी थोड़ी दिर और, लेकिन बेटी वो तो इसी शहर में है ना, फिर किसी दिर बोला लेना, अम्में चाहिए जाएगा, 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 चलता हूँ, बहुत देर होगे, अच्छा डड़ी, अच्छा बेटी, पता नहीं, क्यों नहीं आया? राज, सर्त्री, मुझे देखकर चौक क्यू गया, और यह सब क्या है? खाना बुराने की तयारी कर रहा हूँ, इसलिए तो मैं खुझ चल कर आई हूं, कि तुम घर चलकर तैड़ी से शादी की तारीख पकी कर लो? अभी शादी नहीं हो सकती. क्या? हाँ. नहीं कैसे हो सकती? मैं अभी मा से बात करती। सावित्री, मा अब इस दुनिया में नहीं है. हाँ सावित्री, मा मैं छोड़ कर चली गए. अब तो बस मा को दिया हुए एक वचन है. जब तक वो पूरा नहीं हो जाता. मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता. कैसा वचन? कौनसा वचन राज? मेरे उपर मा छोड़े भायों की समयदारी छोड़ गए है. जब तक वो अपने पाओं पर खड़े नहीं हो जाते, तब तक मैं शादी नहीं करूँगा. राज, जीवन की गाड़ी एक पईये पर नहीं चलती. मैं तुम्हें बचन देती हूं, कि शादी के बाद अमर और कीरण को वो प्यार दोंगी, कि उन्हें मा की कमिक कभी महसूस नहीं होगी? नहीं सावित्री, हर लड़की के शादी के बाद कुछ सपने होते हैं, जो इन हालात में मुझे नहीं लगता कि मैं उन सपनों को पूरा कर पाऊंगा. मेरे इतने जिम्मेदारियां हैं, जिनके तले मैं तुम्हारे सपनों कुछ नहीं चालता, मुझे माफ कर देना. राज, जिन्दगी की किताब में मैंने तुम्हरा नाम लिख दिया है, वो किताब चल सकती है, अगर उसे तुम्हरा नाम नहीं मिठ सकता. बेटी, अगर उसने अपने मा को दे हुए वचिंगी खातिर, अपने भवश अपने मौबत तो खुर्बान करने का फैस्टा कर लिया है, तो पर तुझे भी आखिये कि अपने आने वाले जिन्दगे के लिए खुजी रास्ता चुने. अब तू कहे तो राहूल के पिता को हा कह दू, उन्हें तेरे ही जवाब का इंदजार है बेटी. नहीं डैडी, मैं किसी और से शादी के बारे में सोच भी नहीं सकती. अब बेटी ये भी कुछ समझदारी है, अब तू ही सोच. एक बाप की हैसे से मेरा भी कुछ फर्स है, मेरे भी कुछ अर्मान है, मैं चाहता हूँ तू अपने घर चली जाए, सुक से रहे, और तेरा इस सुक में अपनी आखों से देखो. डैडी, बच्वन से अब तक आपने जो मुझे लाट प्यार दिया है, मैं उसका वास्था देती हूँ, आप मुझे मजबूर ना करें, मैंने राज को दिल से अपना जीवन साथ ही मान लिया है, मैं शादी करूँगी तो सिरफ राज से, आप मेरी चिंता ना करें, मैं आप अउलाद माबापर कभी भूश नहीं होती अंगिना बाहर का, खुशियों भरा, स्वर्क जैसा घर, स्वर्क जैसा घर, मधुबन प्यार का, अंगिना बाहर का, खुशियों भरा, स्वर्क जैसा घर, स्वर्क जैसा घर, ये नन्हे मुन्नी मेरे दोग्त अपनी, होंगे जवाजब ये मेरे अपने, जग मिक करेंगे काम ऐचे ऐचे, देखेंगे फिरता है लोग जितने, मधुबन प्यार का, अंगिना बाहर का, खुशियों भरा, स्वर्क जैसा घर, स्वर्क जैसा घर, ला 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 ला.. लालाला... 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 ११११११११११११११११११११११११११११०११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११११॥१११११११११११११११११११ झाल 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 माँ, आज तेरा एक सपना तो पूरा हो गया, किरन इंजिनियर बन गया है, उसे बहुत अच्छी नौकरी मिल गई, उसका सेठ उसे बहुत बड़ी मिल का सरवे करने के लिए यहां से दूर भेज रहा है, आज पहली भर किरन, मुझसे बचल कर दूर चाह रहा है, आशीर भलतिमा, भईया, यह क्या, आपके आंखो में आशू, अरे नहीं दे, इतम, इतम मेरी जीत के आशू है, मैने मा को बचन दिया था न, आज वक पूरा हो क्या, देख, तु मेरी एक बात सुने, सुनाईये, क्या है किरन, ठीक से वक पर उठचाय करना, वो अलारम वाली घड़ी रख लिये न, हाँ जी, दिन में सिर्थ दो भार चाय पीना, ठीक है भईया, और खाना ठीक से खालिया करना, खालूंगा, और देख, गाओं खेले में जा रहा है, मौसा मौसम खराब होगा, गरम पानी से नहाना, नहालूंगा, और रात को सोने से पहले, गरम गलास दूद पीना, पिलूंगा, और एक बात सुन, यहां ते तु सीधा, स्टेशन जाना, फिर जाकर आराम से ट्रेन में बैखना, किस सब कुछ याद हो गया है, तीन दिन से आपके यही डालग सुनना हूँ, तो याद तो होई जाएंगे न भाईया, मार होंगा तुझे, अरे बड़े भाईया, ट्रेन चुट्टे तक आपकी बाते खतम नहीं होगी, यह कोई दूद पीते बच्चे थोड़ी है, 24 साल के हट अगर शादी करा दी जाए ना, तो छोड़े-छोड़े बच्चे पैदा कर देंगे, आपको बोलेंगे ताओ, मुझे बोलेंगे चाचा, मैं तरी खीच के लगाँगा, जादे भाईयब, चल, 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 सारी उगलानी मुझसे करा देंगे लो, पराटे खालेना, सब बाढ़ने मनुझसे करा देंगे, आईए, किरन बाबू, यह आपके ठैरने की जगे, और वो जमीन देखने के लिए, कल सुबा मैं आप तुमा ले जाओंगा, अब मैं आपके लिए गरम प्याली चाहिए लिए। आता हूँ, रावु का अगर मैं चाहिए नहीं पीता, तो के दूद्ध पियेंगे, बाबू जी, तीन दिन गाउं का दूद्ध पियोगे, तो तबियत पन जाएगी, चार दिन पियोगे, तो चालाग पन जाओगे, पांच दिन पियोगे, तो पहलवान लगोगे, अरे हुआ कि अगर एक में अपकी बह्त का दूद्ध पिलू तो क्या होगा, होगा क्या, आपके घरवाले आपको पेचानेंगे नहीं, तब तो मुझे दूद नहीं पीना बस खाना खालूंगा, अरे ऐसा खाना खिलाओंगी कि उंगलियों के साथ बरतन भीचारते रहोगे, त पेंगन का भर्था, आलो गोबी, भिंदी मसाला, मा की दाल, चावल, सरसों का साग, मकी की रोटी, और गाजर का हलवा, और रबडी बस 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 और नाम ना ले, मेरे मूँ में पानी आ रहा है क्यों? आपके घर में खाना कौन पकाता है? आपकी माँ? मेरी मा नहीं है, मगर जिसकी बुदलत में इतना हट्टा कट्टा दिख रहा हूँ, वो है मेरे बड़े भाईया मैंने भगवान को तो नहीं देखा, मगर मेरे लिए तो वही साक्षाथ भगवान है और कौन कौन है घर में? मेरा छोटा भाई, अमर भाईया भाईया आ गया तू देखो भाईया जब से करिंब भाईया गए है आप बहुत खोई खोई से रहते हैं जादी वक्त आप उन्हें समझा रहे थे और खुद ना तो वक्त बखाना खाते हैं ना वक्त बखाते हैं मैं उन्हें सब कुछ लिख दूँगा देख ऐसा मत लेत देना उसे वह परिशान होगा क्या हुआ मुझे? बिल्कुल तो ठीक हुआ मैं? मैं तो बस यह सोच रहा था अबर शहर की जिंदगी और गाउं की जिंदगी में बहुत फार्क होता है वहां गया है पताने उसे कितना काम करना पड़ता होगा कहां उसका रहने का इंतिजाम होगा कौन उसे खाने के लिए पूछता होगा यहां तुम्हे था भगवन करे यहां भी वह हो खुश हो बस और खाये ने बाबुची और खाऊंगा तो चार दिन देख सोता रह जाऊंगा तुम सब कुछ लाई हो मगर एक चीज भूल गई हो वो क्या? हाजमे की गोली अच्छा उसकी दुरूद यहां नहीं पड़ेगी यहां का पानी इतना अच्छा है कि खाना खाते ही हजम हो जाता है तुम्हारी बात तो सही है मगर सब शेहर वाली अगर गाउं में रहने आजाएं तो तो गाउं भी शेहर बन जाएगा बाबूजी आपको गाउं अच्छा लगता है कि शेहर? पहले तो शेहर ही अच्छा लगता था मगर अब तुम्हें देखने के बाद, काउं ही अच्छा लगने लगा है हमारे क्लास में जो नया टीचर आया है, वो कितना स्टूपड लगता है हलो आशा हाँ तुम्हें टीचर के बारे में बात करें थी, एक दम स्टूपड क्यों बेड़ो, ये माल तुझ जैसे कंगाल के लिए नहीं है मेरा नाम जानता है तू चमान, चमन भुण्डी मरोड के ये कली तो सिर्फ इस चमन में खिलेगी और आएंदा अगर मैंने तेरी परचाई भी इसके पास देखी तो तेरी माँ तेरी माँ तुझे जिन्दा नहीं देख पाएगी मुंडी मरोड के आमा यार तुम तो वाके में सीरेस हो गए खेर क्या नाम बताये था आपने? चमन, बहुत अच्छा नाम है बहुत ही अच्छा नाम है और जिसे आबाद रहना चाहिए लेकिन ये पहला चमन होगा जिसे अगर मैंने बरबाद नहीं किया तो एक मरसूम सी कली खिलने से पहले ही मुझा जाएगी अच्छा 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 तो साथ मैं चम्चे भी आएए आच्छा उजाएएगा उपच्छा अच्छा जाएएगाँ दोग दोगे खाव भावि करोगे पावखे हैंता बदाई भाव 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 आजा खाव जो इनका नाम जमन है, ये लोगों की मुंडी मरोथे हैं, मरोने के मुंडी? अब नहीं इसे हम चुछ बोड़ाएगा ये मुंडी? अदे जमन, आप नहीं मरोने के मुंडी? लुड़ी चोगे लेलाजी की बखिक्या तुम बोलोजी दिल दे चोगे, आले लो जी, कीमत क्या, तुम बो लो जी, तिकु सकान और एक नजय, अरे बाख फिर तो ये लो जी, तिकु सकान और एक नजय, अरे बाख फिर तो ये लो जी, दिल दे चोगे, आले लो जी, कीमत क्या, तुम बो लो जी, झाल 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 ये दिल है दिल हमारा नाजुक शिशा बेचारा ले जाओ ध्यान रखना तूटे ना कही जल्दी से फिर ये लो जी वह मेरी जा वन्दर्फुल जल्दी से फिर ये लो जी दिल दे चोगे आले लो जी की मत्य क्या तुम बोलो जी हाँ की मत की मत्युक भाइब आ चांधन काकि देथि मूख ये लोलो है विल जा ना की जी देदी Yea ये मेरा दिल नहीं है, जीवन का फूल है, युजी ना फीक जिना देखो सजना ये मेरा दिल नहीं है जीवन का फूल है युही ना फीक जिना देखो सजना आँ सेरे इस पूल को मैं सीने पे ठाक लूगा दिल से लगा कर यहाँ आँ सजन्वा वंडर कर चल दी से पिर लो जी आँ से जन्वा वंडर कर चल दी से पिर लो जी दिल बेचोगे लो जी आशा जी डरी एक लाओ कौन है वो कौन जिसने चमन से लड़ाई की आज जो कुछ भी हुआ है उसकी जिम्मदारी इन पर है यह जो आपके सामने मासूमित का चहरा बनाए खड़े हुए है मैंने सब्ज़ा था कि इनको अच्छा खासा सबक मिल चुका है और यह दुबारा कभी ऐसे हरकत नहीं करेंगे मगर जब बात आप तक पहुँची गई है तो सुनिए जिनसे इन्होंने मारम पीटी की उसका नाम अमर है और हमारे कॉलिज को उस पर फक्र है उसने मुझसे कोई बतमीजी नहीं की और इन्होंने इस पर हाथ उठा दिया इन्होंने मुझे अपनी दिल की रानी कहा और जानी क्या-क्या बतमीजी की बाते कहीं बताते हुए भी शरम आ रही है सारा कॉलिज सुन रहा था अपनी बेटी से पूछे बगार आपने इस पर विश्वास कर लिया और इसे डांटने के बज़ाए आप मुझसे नाराज हो गए हम् हम् तो यह करते फिरते हो तुम मगर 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 शरड़ अप आएंद आशे से बात करने की कोशिच की तो जबान खिच लोगा तुमारी में ठीक है मामा जी नहीं करूँगा शरमा से करना कलाकि मुझा आफिस में ले नगर आप शरमा जी आप शराब पी रहे हैं शराब ही तो पी रहा हूं किसी का खुन तो नहीं पी रहा हूं क्या बहुत बुरी बात है शराब मेरी नजर में तो कोई बुरी बात नहीं है मैं खुद पीता हूं बुंडी मरोड के मगर हां उनकी नजर में बहुत बुरी बात है किसकी नजर में मामा जी की है उसको क्या पता कि यह 40 शराब क्या चीज है हाँ हाँ हे लेकिन देख वो साब जी को पता नहीं लगना चाहिए कि मैं शराब पीता हूँ नहीं पता चलेगा बुंडी बरोड के निकालो सो रुपया साव रुपया हाँ साव रुपया किसके लिए आप शराब नहीं पीते मैं शराब नहीं पीता ये ले लेकिन ये बता तुम्हारे हमारे प्लान का क्या हुआ शर्मा जी चमन के हाथों में निराशा की लकिर हैच नहीं हैच नहीं लेकिन सुनाया आज कल उसका किसी दूसरे के साथ लफड़ा चल रहे लफड़ा तो किसी के साथ भी चले आखिर में उसका होने वाला पती मेज हूँ और लाखों की चायतात का अकेला इदर मूड इदर मूड अकेला नहीं हम दोनो हम दोनो हम दोनो तो लाखा का ऐ लाखा बस केरन भाबो, अंदर मत जाना, वरना वो भूकी शेर की तरह तूट पड़ेगा शेर कभी कुट्टों को चौकीदारी नहीं सोबता, ये जमीन हमारी है, आथ उठाने से पहले ये सोच लो, कहीं तुमारे हाथ तूट ना चाहे ना मैं हमरा राका, और हम कहीं भी डाल देते हैं डाका बबुआ, ये हमरा इलाका, फुड़ा, चला, अपने इलाके में तो कुट्टा भी शेर होता है, कुट्टे, हमका कुट्टा कहा, अब कुट्टा कहा दिया है, तो काट के तो दिखाएंगे काट कहा दिखाएंगे लगान तो जानाट, भीवान तो लखनाट वो प्वाइब लगाना जाइब प्रवजू लगाने प्रूण, भीवान तरह एक रगाना, वीवान सी भीवाना तरह भीवाना हम्रा जेल से आने से पहले मर मत जाना हम्रा नाम है राका तेरी खार जरूर डालेगा डाका चला कौन सा जेल है ये टाइम तुम्हारे रेडी मान तो जाएंगे न ये उश्नीच अमीरी गरीबी मेरा मतलब था वो तुम क्या कहना चाहते हो मैं सब जानती हूँ अमर अमीर हो या गरीब दुनिया का कोई बाप ऐसा नहीं होगा जिसको अपनी बेटी के खुशियों से जादा कोई चीज़ प्यारी हो और फिर मेरे पिताजी मेरे पिताजी तो मुझसे इतना प्यार करते हैं कि बड़े से बड़ा शब भी छुटा लगेगा उनको मेरे खुशियों से जादा कोई चीज़ प्यारी नहीं अमर देख रामू मैं रोज तुझे एक बोतल देता हूँ पर तू भी तो कभी मुझे कुछ दे न जानता हूँ यार तू मुझे रोज एक बोतल देता है पर मैं क्या तुझे देता हूँ हाई हाई अपनी बेटी का हाथ फिर देख ये जिन्दगी भर एक, दो, दस, बीस बोतल तो क्या ये सारा दारु खाना तेरे नाम कर दूँगा सारी जिन्देगी दारू पीता रहूंगा तू सच गह रहा है अरे सच मैं जिन्देगी पर पीता रहूंगा तेरी बेटी की कसम रामू तेरी बेटी की कसम दे दूँगा तेना मैं अपनी बेटी का हाथ तेरे हाथ में दे दूँगा एक ने एक दिन तोद के जादी करनी है ना पर तु मंगवा ना मंगवा अरे लो अभी आई ए चराब लाओ एक तो तीन इजो चलो भाई आज इसको बेटी की शादी की चिंता से मुक्त कर देते हैं चलो रमका का उठो रमका का उठो तु में पानी क्यों डाला अरे मैंने तो सिरप पानी डाला है वो चारु तीरी इजद पे हाठ डालने जा रहे हैं कौन संभू और उसके साथी चंभू हाँ चंभू है भगवान कब आई के बाबू को अकल आधी आधी रात तक तारु के अड़ी पे बैठे रहते हैं लो आ गई तुम लोग हाँ हम लोग कौन हा तुम? तुम्हारे बाप का दामाद और तुम्हारा एक रात का पती हाहा हाह हाह पर अंप पुझे बचाने भापजी वाँ मेरी जान वाँ इसे तो तुने अपने पीछे चुपा लिया अब खुद किसके पीछे चुपेगा अरे काय को बेजा गुमत है यार तू उसको देख ले मैं इसे देख लेता हूँ तुम चार हो और तुम चारों की कबर एक ही होगी वो भी कबरस्तान से दूर यहां इसी जगा क्योंकि कबरस्तान में सिर्फ शरीफ लोग दफन होते हैं क्योंकि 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 क्यो झाल झाल देवकी बेटी दमों काको ये रही आपकी देवकी बेट देवकी मुझे ख्षमा कर दे बेटी बसे एक बार और ख्षमा कर दे मैंदानी नाकू उपर कैसे पट्टी बन गई मैं तो पागल हो किरन बाबू मैं आपके इस हैसान का बद्ला सारी जिन्दगी नहीं चुका सकता ये सब इस मनुष शराब की वज़े से उबा है मैं अपनी बेटी की सौगन कहा के कहता हूँ कि आज के बाज इस गंदी चीज को कभी आतने लगाऊंगा सच बापू हाँ बेटी मैं तेरी सौगन खा के कहता हूँ बेटी कभी मैं इसे हाथ ने लगाऊंगा कभी इसे हाथ ने लगाऊंगा चल घर चल चल आजा आजा ओ अमर अमर ये पढ़ाय लिखाई छोड़ जल्दिस जागे एक टेलेग्राम देखिया किसको अरे किसको क्या करने को सुगया काम इमीडेटली पर क्यों भया अरे क्यों क्यों छोड़ ये मुह मिठाकर चल जल्दिब भाग गया भया वो पैसे नहीं मेरे पास अब पैसे नहीं है ये लिए पजास में चल्ल भाग भाग क्या सोच रही है देवकी कल रात अगराब आपने मेरी इज़त नहीं बचाई होती तो मैं कहीं कि नहीं रहती देवकी ये बातें बहुत पुरानी हो चुकी है कोई नहीं बात करो नहीं बात? हाँ जिसे सुनकर हवा में सुगंदी सुगंद फेल जाए ये पेड़ पते जूमने लगें ये फूल खिलने लगें ऐसी बाते तो कोई जादू कर नहीं कर सकता है में कोई जादू करनी धोड़ी नहों तुमने तो वो जादू किया है कि मैं जिन्दगी भर के लिए तुमसे दूर नहीं रह सकता मतलब? प्यार का जादू देवकी अरे दीवाना हूं मैं तेरे प्यार में ये तो मैं कह दू हजार में कहीं ऐसा शवाब नहीं जानी तेरा जवाब नहीं कहीं ऐसा शवाब नहीं जानी तेरा जवाब नहीं दीवानी उले तेरे प्यार में मैं भी एक दो हजार में दीवानी उले तेरे प्यार में मैं भी एक दो हजार में कहीं ऐसा शवाब नहीं जानी तेरा जवाब नहीं हो कहीं ऐसा शवाब नहीं, हो जाने तेरा जवाब नहीं अच्छा भला था आने के बाद मैं खो गया तुझे पाने के बाद तेरे दिवा जाओं कहां तुहीं बता पे जाने जहां जीवा नहीं मैं तेरे प्यार में, मैं भी ये कह दू हजार में अरे दिवाना हूँ मैं तेरे प्यार में, ये तो मैं कह दू हजार में ओ कहीं ऐसा शवाब नहीं, ओ जानी तेरा जवाब नहीं माता हुआ, माता है, और जानी तो वनानी तो जानी तो शिद्ट क्रचा जानी तो जानी जेपों. हाँ बोतल को रख दे वाहो से मिल घर्मा गरम मेरी आहो से मिल असे मिले देखे जाओ एक नाच दे शोली का शाओ अगर दीवाना हूं मैं तेरे प्यार में ये तो मैं कह दू हजार में जीवानी हूं मैं तेरे त्यार में ले भी एक है दो हजार में ओ कहीं ऐसा शवाब नहीं ओ जानी तेरा जवाब नहीं हो कहीं ऐसा शवाब नहीं, हो जानी तेरा शवाब नहीं कर दो, कि आधे शवाब नहीं विए का नहीं अच में अचल, मुझन, विए, विए, जब हमटेशा। यहां, यह आंसू नहीं तेरे आखों के मोती हैं, अरे पगली, ऐसा थोड़ी ना करते हैं, तो चार दिनों की बात है, मैं यू गया और यू आया, और अगर तुम नहीं आये तो, क्या तुम्हें अपने प्यार पे विश्वास नहीं? प्यार पे तो है, लेकिन जमाने पर विश्वास नहीं है किरन, हम जमाने से नहीं, जमाना हमसे है जानू, तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी, और मेरी ही रहोगी, जान किदास जी, अब मुझे कोई बात नहीं सुननी है, आपकी बेटी हमारी हो गई, इसके आगे कुछ मत बोली, ये लिजे, आप बोलने बुलाने के लिए रह ही क्या गया है, आपने तो मेरे सर का बोज हलका कर दिया, देखिए, बेटी को कभी बोज नहीं कहा जाता, वो अरे अरे गले लाग, क्यों साच होते है, ए किरन, चल पाँ चुछ विया, जी ते रहो बेटा, अच्छा जी, अब मैं चलता हूँ, अच्छा जी, चली मैं छोड़के आता हूँ, या, किस है तू, मैं तो बढ़िया हूँ पहले ये बताओ कि मेरे लिए गाउं से क्या लेक मैं तेरे ले बहुत बड़ी खुशकबरी लाया हूँ, और जो खुशकबरी मैं तुझे सुनाना चाहता हूँ, वो ये है क्या हूँ, ठेरो, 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 पहले मैं अपनी खुशकबरी सुनाओंगा, छोटे, पहले मैं सुनाओंगा, मैं सुनाओंगा, मैं सुनाओंगा मैं सुनाओंगा, मैं सुनाओंगा, यह क्या हो रहा है? खबर मैं सुनाओंगा, ठीक हो ही यह, मैं बढ़ा हूँ तू बढ़ अच्छे मौके पर आया है यह सज्जन जो भी गया है न, इनका नाम है जानकिदास आइनकी बेटी के साथ तिरा विष्टा पक्का कर दिया क्या? तुम चुप क्यों करन भाईया? क्या हो रहे? इनकी बेटी का नाम है यशोद्ह, साक्षात लक्षमी है, लक्षमी लगता करन भाईया नाराज हो गया हाँ मैं नाराज नहीं हूँ भाईया लेकिन इतनी जल्दी क्या है आरे जल्दी मुझे है ना भाई बरसो हो गए इस घर को बहु का मुझ देखे हूँ और हमें नाचे हुए भाईया अगर मैं शादी से इंकार करतूं तो क्या, तू शादी से इंकार करेगा, तुझ में इतनी हमत आ गई, एक बात कान खोल कर सुले किरन, इस रिष्टे को मा ने तै किया था, और मैंने जान कि दासी को बचन दे दिया है, इस घर में मा की बात को कोई नहीं डाल सकता, अगर तुने इस शादी से आना कानी करने कोशि आराइ में तुम नहीं है तुम क्या तुम है अपने प्यार पे विश्वास नहीं? प्यार पे तो है, लेकिन जमाने पर विश्वास नहीं है किरन हम जमाने से नहीं, जमाना हमसे है जानू अगर तुने इस शादी से आना कानी करने कोशिश की तो मेरा मरा हुआ मुँ देखेगा अगर तुने इस शादी से आना कानी करने कोशिश की तो मेरा मरा हुआ मुँ देखेगा अगर तुने इस शादी से आना कानी करने कोशिश की तो मेरा मरा को देखेगा मुझे माफ कर दो भाईया मैंने आपका दिल दुखाया है मैं शादी के निकले तयार हूँ मुझे मालूम था तुमा की बात कभी नहीं टालेगा झालेगा झालेगा सदा खुश रहे सदा खुश रहे आना नाम है हमरा राका अब हमारे हैं डालेगा दाका वात पुमाज आना मुमान बाचकव बाचकर ळामन Lake Beach जोड़े कमीने, आग तू जिन्दा बचके नहीं जा सकता, तेरे रिम्पूरे हो गया है दाके मत खल मत दे, बिंगम अरा बुद्धे, डाका चल रहा है अरा बुद्धे, हमको डाका कर ले ने, तुम मरे पाई कर लोग है ऑच्छा, गउपाव के सारी लोग इधरी, आरे इसकी मईया का मज़ा तो अधूरा ने गया इसकती दूरावा नहीं को अर्या तू जारे निए जासकते नहीं बापू दे, नहीं बापू, तुम नहीं मर सकते अरे रामू काका का, राका ने खून कर दिया, ज्योकी का कुछ पता रही कहां गई कहां गई ज्योकी अरे राका तुम आओ, वाससर का इंगलीज घर बना है अरे आओ राका बैठो, जंगल का शेरा शेहर में कैसे अच्छी सराब पिये और अच्छा खाना खाए, बहुत दिन हो गया हमने सोजा हम भी साहर में रहके सेथ बना लें अच्छा, तो लोग खाओ अरे खाने से पहले कुछ पीने का दस्तूर है तो लो, पियो अब बताओ क्या करके आया हो एक बुड़ा साला अपनी मौद मारा गया कौन था? और रामो तुमरे सेथ की जमीन का चौकीदार लेकिन जमीन पे तो अपना ही कब्जा है ना? अरग किसका हिम्मत है जो शेर का मुझे मास का टुकड़ा ले जाए हमरे आदमी रोज गाओं वालों को हमरा नाम याद दिलाते रहते हैं ते दना दन लेकिन तुम्हें या बड़े ध्यान से रहना होगा मरम खाले नहीं बैठ सकता हमरे मतलब का कोई काम बताओ हाँ काम भी बताएंगे तुम्हारे जैसे लोगों के लिए हमारे पास बहुत काम है यह लिजे चाय ये शुदा मैं तुम से कुछ कहना चाहता हूं मैं शादी से पहले शादी से पहले आप सोचते होंगे मैं इस घर को संभाल सकूंगी की नहीं लेकिन आपने ही जानते इस घर की खुशियों के लिए मैं अपनी हर खुशी कुर्बान कर सकती हूं यहां तक कि मैं अपनी जान भी दे सकती हूं ऐसा मत कऊ ये शुदा तुम ही तो इस घर की शान हो तुम तो साक्षात लक्षमी हो ऐसा भी होता है यह तो सरा सरा अन्याय है क्या हो भोले चचा मैं तीन दिन की छुटी लेकर गाउ गया था वहाँ मेरा बेटा मर गया उसकी वज़ा से मैं दस दिन लेट हो गया तो शर्मा जी ने मुझे धक्के मार कर आफिस से बाद दिकाल दिया और कहा कि कहीं और जाके नौकरी ढूंडो शर्मा जी की इतनी हिम्मत शर्मा जी अपना भला चाहते हो तो भोले चैजा से माफी मंग लो नहीं तो तुम क्या कर लोगे बेटे आप देखना चाहते हैं तो देख लो शर्मा जी बुर्णा भाद शर्मा जी बुर्णा भाद शर्मा जी बुर्णा भाद क्या बात है किरत सेट जी मिल के मालिक आप है या वो शर्मा जी क्या मतलब मिल मजदूर को नौकरी से निकालने वाले वो कौन होते हैं आखिर हुआ क्या है शर्मा जी ने भोले चैचा पर हाथ उठाया और उन्हें नौकरी से भी निकाल दिया आप लोग क्या चाहते हैं मैं शर्मा जी को नौकरी से निकाल दूँ नहीं सेट जी बस एक बर वो सब के सामने भोले चैचा से माफी मंग ले शर्मा जी आप क्या चाहते हैं माफी मांगना या I'm sorry भोले नाज जी जी रिरन भाइट! Sबकी! Sबकी! ZİNDA BAD! KUŞAK KİRAN BAYYA! KUŞAK KİRAN BAYYA! KUŞAK KİRAN BAYYA! ZİNDA BAD! KUŞAK KİRAN BAYYA! झाल झाल तुम अभी दबाई खा लेना, बाद में दूद पीना भी मत भूलना, भारी चीज उठाने की कोई ज़रूत नहीं, समझें? और हाँ, बड़े भई आकर खाना बना लेंगे हे मेरी मा, तुम कोई फोरण टूर पे जा रहे हूँ या आठ कंटे की नौकरी करने के लिए, यू गए और यू आए अरे भाई, पहली बार बाप बनने वाला हूँ ना तो इसमें तकलीफ तुम्हे होगी या मुझे? वो तो तुम्हे होगी, काश मैं तुम्हारी तकलीफ महिसा ले सकता हूँ चलो अब जाओ मुझे को मिला क्या सब कुछ लुटाके भोकर दुखों की छोगे बलाके क्या क्या डर्खत ना देखा था पेले कहां को गए वो भुलिशन को खाते मधु बन प्यार का अंगना बार का खुशी उभरा स्वार्क जैसा हर स्वार्क जैसा हर अंगना बन कज एंपको जैसा हरा टेक्सी मुभारक हो, माँ और बच्चा दोनों खत्रे से बाहर है, आप मिल सकते हैं भगवान का लाख लाख शुक्र, थेंक्यू जोक्सर, थेंक्यू भगवान ने सब ठीक करते हैं, अरे लेटी रहो, लेटी रहो, बहुत प्यारा मुन्ना है, किस पर गया है, तुम पर या बाप पर आप जरा बाहर जाएं, मुझे इनके कप्डे बदलने हैं हाँ जी, ठीक जी तुम परिशान में तो मैं बाहर बैठा हूं, जैसी काम कर लेंगी मैं तरा आजबा आज़ा, मेरे बच्चा अप्डाएं आइस्ता, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा आइस्ता आह egentा एक हर आज़ा अरभी आप, हैем तुम कर हाए तुम करन और भीजे लेख और हमें सब मिलॉबटे है किअरभीया का हर देना बहुत जरूरी है मैं उन्हें भी बढ़ा के लाता हूँ, आप आप यह ख्याल हो कि अच्छा ज़िए ठीक है, आप इटाए हिम्मत रखे, हिम्मत अच्छा आप एक्स्कूज में, डॉट सब प्लीज डॉट सब यह वो डॉट वर्य, हम लोग हैं आप इनके नाम की पच्छी निकालकर फर्स फ्लोर में, वहां नमबर एक्सिस चार में आईए नर्स, इनको वहां लेकर जाओ आईए जाए डॉट सब, लड़का है लड़की वैसे मेरी नदर में, लड़का और लड़की दोनों परावर है वैसे क्या हुआ है I'm sorry वो बच्छा मा के पेट में ही मर चुका था बच्छा मा के पेट में ही मर चुका था लेकिन मा खत्रे से बाहर है मैंने उसे ब्रहशी का अंजक्षिन दे दिया है उसको अब अराम की जरूरत है नहीं डॉक्टर साब अगर ये शुदा को होश आने के बाद पता चला कि उसकी कुछ सूनी हो चुकी है तो ये बच्छी अब ये बच्छी इस सब्बे मरदाश नहीं कर पाहेगी पागल हो जाएगी डॉक्टर साब डॉक्टर साब अभी इच्छा के आगे कोई क्या कर सकता है डॉक्टर साब अभी ये जिस औरत को लाएं थे वो औरत वाड में इस पर्ची के साथ अपने बच्छे को छोड़ कर चले गई मेरे बच्छे को किसी अनात अश्रम में बढ़ती करवा दीजिए मैं जिन्दगी भर आपकी अहसान मन रहूंगी एक बदनसीब माँ एक माँ अपने मासूम बच्छे को अपने गोदी में खिलाने की बजाए एक अनात अश्रम में डाल देना चाहती है डॉक्ट साब एक मिंती करो इस मासूम को अनात अश्रम में डालने के बजाए अगर याशुधा की गोथ में डाल देंगे तो इस बच्चे को माँ की गोथ में चालेगी तुम बिल्कूल ठीक कह रहा है खुर्णाज तुम बिल्कूल ठीक कह रहा हु शुक्र्ण ज़ेए शुक्रया ले भाइ इसकी कोई जरुछ नहीं है आप इनके साथ जाहिए, जाहिए आप बाई किरन, आज आज दे कितना प्यारमोन मैं आज हाई हाई मुबार्खों, हाई जुग जुग जी ए तुम्हारा कनया कनया जी ने जनमलियो रे, कनया जी ने जनमलियो रे भोलक बाजे, दमक दमरे, नाचो लेगे हिलो रे कनया जी ने जनमलियो रे, कनया जी ने जनमलियो रे हाई तंगर लोगी, हाई तुमसे लाला, हाई अम्मा तुमसे, अरी एक दो शाला, अजी साओ तुमसे, पाच शर्फिय, अजी चाचा तुमसे, हाई दो मन वर्फे, हाई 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 कनया जी ने जना मलियोरे, कनया जी ने जना मलियोरे जोलक बाजे, दम्मक दम्मक, आचे लेगे हिलोरे कनया जी ने जना मलियोरे, कनया जी ने जना मलियोरे कि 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 है कि अ कुलों भरी अंधनाईरे जोली हमरा ललना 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 मरा ललना आखि देखो अम्मा जैसी वक्डा देखो पापा जैसा कान बिलकुल ताओ का है नात बिलकुल चाचा जैसी फूलो भरी अंग नाईरे जूले हमरा ललना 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 सजनी तेरे प्यार ने कैसा शुब दिन दिखिलाया के खुश हो के विधाता ने आचर में चांद खिलाया सारों भरी अंग नाईरे जूले हमरा ललना तारों भरी अंग नाईरे दूले हमरा ललना हम बरह से जब देखे मेरे जंदा का थुमक चलना सारों भरी अंग नाईरे दूले हमरा ललना तारों भरी अंग नाईरे दूले हमरा ललना सारों भरी अंग आखज तारों भरी अंग भरी अंग जय मुछ भरी अंग देखो कैसे चलता है जैसे जा पानी घुड़ा धाम चलूँगा इसकी वाहे हो जाओंगा जब मैं बुड़ा अर देखो कैसे चलता है जैसे जा पानी घुड़ा धाम चलूँगा इसकी वाहे हो जाओंगा जब मैं बुड़ा ये दोड़े कैसा फुटबॉल जैसा ये खुदे कैसा ही मैन जैसा खुश्यों भरी अंग नाईरे खेले हमरा ललना खुश्यों भरी अंग नाईरे खेले हमरा ललना बाहर से पड़के आएगा नाम करेगा ललना खुश्यों भरी अंग नाईरे खेले हमरा ललना आईए आईए पैठे शर्माजी आप मेरा नाम कैसे जानती है हम जिस चीज को पसंद करते हैं उसके बारे में सब कुछ चान देते हैं लेकिन मैं कुछ समझा नहीं देव कीजी हमने आपको यहाँ इसलिए बुलाया है क्योंकि जिस कॉटन मिल के आप मैनेजर हैं उसे हम खरीबना चाहते हैं और यह काम सिर्फ आप ही करवा सकते हैं आपने मुझे इस काबिल समझा इसके लिए धन्यवाद तो फिर जल्दी से यह सौदा पका करवा दीचे आप को इनाम के तोर पर तोलाख रुपेय नकत और उस मिल के चनरल मानशु की पोस्त में तो समझेया आपका यह काम हो गिया मैं आजी दीवान दीनानाच जी से बात करता हूं उजी आग्या दीजिये देवकी जी नमस्ते नमस्ते बात तो तुम ठीक कह रहे हो शर्मा लेकिन इतनी बड़ी रकम देकर इस मिल को कौन खरीदेगा नहीं मैं जानता था दीवान साहब के आपको यकिन नहीं आएगा लेकिन अगर मैं खरिदार ढून लू तो आप अपनी मजदुरों की भलाई के लिए इस मिल को बेश दोगे ना हाँ हाँ मुझे कोई इतराज नहीं लेकिन इस मिल को बेशने में तुम्हें अतनी दिल्चस भी क्यों है नहीं दीवान साहब अपनी मिल के इमारत पुरानी हो चुकी है मशीने भी जवाब देने वाली है उसके उपर पैसा खर्चा करने के बजाए नए सीरे से काम शुरू किया जाए ऐसा मेरा ख्याल है आप मिल बेश रहे हैं? बेटी शर्मा जी पहली बार अच्छा मशोरा लेकर आये है हम इस मिल को बंद करके नहीं मिल खोलेंगे मैं समझी मैं कॉलेज जा रहे हूँ बाई बाई सुप्रभाद देवकी जी, सुप्रभाद आये शर्मा जी बेचिए क्या खबर आए है? खबर, खुशकबरी बोलो, खुशकबरी सेच जी ने मिल के लिए आने वाली नई मशीनों का ओरडर कैंसल कर दिया इस वक्त अगर हम अपना ओफर दे दे, तो नतीजा जल्दी सामने आ सकता है लीजी मौ मांगी रकम भर दीचे का मैं मिल के गेट पर अपना बोर देखना चाहती हूँ वाह दीनानाच जी इस आफर को ठुकराई नहीं सकते आप निश्चिन्त रहिए समझ लीजीए कि मिल के गेट पर आपके नाम का बोर लग चुका है देव की टेकस्टाइल्स मेल शर्मा जी यह मिल मजदूरों की मा है और आप भी हमारी तरह इस मिल के नौकर है मैं इस मिल का नौकर हूँ या सेठ इसका फैसला तुम नहीं मिल के नए मालिक करेंगे समझे क्या बात है शर्मा जी? यह किरन बाबू पगार बढ़ाने के चक्कर में मजदूरों को भढ़का रहे है हम सभी मजदूरों की तनखा बढ़ाने के लिए तयार है लेकिन किरन बाबू को इसी वक्त मिल की नौकी से हटा दिया जाता है अगर किसी मजदूर को इस बात पर एतराज है तो वो अभी इसी वक्त लोट सकता है अदालत के दर्वाजे उनके लिए खुले है आप तो फैसला हो गया न किरन बाबू कि मैं इस मिल में क्या हूं क्या चलो आप लोग जाईए काम पर जल्दी चलो और आप बाहर जाईए वरना मुझे धक्के मारकर आपको बाहर निकलवाना पड़ेगा समझे किरन बाबू क्या हूं कर दो क्या लोब साब एक बुतल शरब कुंसी कोई भी अभी लाया यह तुम क्या करेओ किरन तुम्हारा दिमाग तो ठीक है हाँ मेरा दिमाग बिलकुल ठीक है इसलिए तो मैं शराब पी रहा हूँ पड़े भाईया गंगर जल के इलवा किसी चीज को हाथ अपने लगाते और तुम शराब पी रहे हो हाँ हाँ मैं शराब पी रहा हूँ गाम के समुंदर में अगर इंसान दूप जाए तो शराब के सारे ही तैर सकता है जमाना किताब बदल गया है कल मैं क्या था और आज मैं क्या हो गया हूँ केरन अपने आपको संभालो केरन प्लीज संभालो अपने आपको किस्मत ने मुझे इतनी उच्छाइश से भेका है, मेरी नौक्री चली गई तो क्या हुआ यार, तो क्या हुआ, एक गई, दूसरी मिल जाएगी अब ऐसा नहीं होगा, अब ऐसा नहीं होगा मुझे लगता है कि मैं पागल हो जाओंगा के रहा? अगर तुझे मुझसे धोड़ी सी भी हमदर्दी है, तो मुझे पीने से मत रोक मुझे पीने से मत रोक तुलारे केरण, नहीं, केरण शमाजी मैने सारी फाइलें देख ली है जो मजदूर काम पर नहीं आना चाहते हैं उन्हें निकाल दीजे और नहीं मजदूर रख लीजिए लेकिन मैडम मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि किरण जैसे मामूली मजदूर के लिए आप बिजनेस में घाटा क्यों खा रही है शर्मा जी, आप हमारे नौकर हैं और हम आपकी मालकें हमें किसी के सला लेनी के जरूर है आप से जितना काम करने के लिए कहा जाए उतना ही कीजिए सॉर्य मैडम, एक्स्रेमली सॉर्य जा सकते हो किरण मैं तुम्हें बर्बान करतूगी तरपातर पांके मारोगी तायला गुंबड़े भाया जीती रहो ये शुदा किरण रात कितनी बजे आया है वो आया हूंगे एक डेट बजे आया हूंगे भाया एक तेड़ बजे तब तक तुम्हें भी जग रात तमने पुछाँगी उससे इतने देर तक कहा था वो अरे भाभी से क्यों पुछते हो बड़े भाया वो कल रात को क्या हुआ कि मेरे एक दोस्त के आप पार्टी थी मैं और किरण वहां चले गए वहां से जरा देर से निकले तो घर पॉइंते पॉइंते और भी लेट हो गए है ना किरण हाँ भाया कल रात बहुत देर हो गई थी चल दूलार अच्छा भाया नमस्ते भावी सुनिये टिफिन लेकर नहीं जाएंगे नहीं केंटीन में खालूंगा बहुत देर हो गए ना किरण पहले तो गभी ऐसा नहीं करता था आज ये काम हो चाना चाहिए अब फिकर मत कीजिये देव कीजी शाम डलते या आपका ये काम हो जाएगा ये रहा एडवांस बाकी काम होने के बाद लेकिन काम आज रात कोई हो जाना चाहिए समझे कौन हो तुम लोग तुमारा बाप काम है झाल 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 सुर्सजी चाल झाल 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 ! मिलाई नजरता, मिलाई रखना मेरे दिल कुदर से लगाई रखना मिलाई नजरता, मिलाई रखना मेरे दिल का दिल से लगाई रखना बड़े भाईया, इंस्पेक्टर साहिबा वक्त पर नहीं आती तो महरबानी इंस्पेक्टर साहिबा आपमें मेरी चांद बचा कर बहुत बड़ा इसान किया पर नम्हा का सपना अधूरा रचाता अब कौन सो सपना दूरा लेगे हो भाईया? तेरी शादी करवादी अभी अमर की करना माँखी है ओ हो बड़े भाईया हम दोनों भाईयों ने मिलके तैक किया है कि अगर आपने कामधाम बंद नहीं किया तो हम लोग मिलके आपको शादी करा देंगे येस हलो, क्या मैं आशा से बात कर सकता है? आशा या आशा जी से? हाँ हाँ, आशा जी से आशा जी इस वक्त बहुत घहरी नीन में है जवानी की नीन है ना? वैसे तुम कौन बोल रहे हो? जी मैं अमर हूं, अमर अमर? तुमने कौन सैसा काम किया है जो तुम अमर हो गए क्या मैं जान सकता हूँ, आप कौन बोल रही है मैं आशा की आंटी बोल रही हूँ नमस्ते आउंटी जी, मैं तो आपको मौसी जी बोलूँगा, हाँ क्या है मौसी जी मैं आश्या जी के जरीए आप इसे मिलना चाह रहा था असल मैं क्या है क्यों मेरे कॉल्ड़ में पड़ती है और मेरे क्लासमेड भी है और उसकी उपडांग हरको तो यह वह यह से मुझे लगा कि मेरे आपसे मिलना बहुत जरूरी है और मौसी जी आपसे एक और गांफिडेशल बात कहनी थी उसका आज कल रोमेंस बड़ी सोर सो चल रहा है और लड़के को आप भी जानती है कितना घटिया और हमीना इंसन है वो और दूसरी बात यह कहनी थी कि जिस तरह कपले पहनके वो झालेज में आती है कितने घटिया, चीप और उप्रटांग, देखें, वही तो शरम आती है आउटी जी अरे, मैं मतलए मौसी जी और दूसरी बात ये, कि उसके बाल, ऐसा लगता है, ऐसे ब्यूटी पारलर से चली आ रही अब ऐसे कपड़े और ऐसे बाल देखे कोई छड़ेगा नहीं, तो क्या आरती उतारेगा ओफो, मैं आशा हूँ, आशा मेरे को मालू मैं तुम आशा बोल रही है, तुम आउटी जी नहीं बोल रही है इसी बात मैं तुम्हें एक बड़ा खुबसरा सब्सक्राइब कौन है भई, किसे बात कर रही हो डाटी वो बात है, वो मेरी सहली है ना फरीदा बहुत बाते करती है, हमेशा शेर और शाइरी की बाते करती रहती है फरीदा ओ डाडी खाना लग गया है, हाथ मुदो कर नीचे आज़ो हाँ जी डाडी, नहाद हो कर आती हो शायर तुमने फोन क्यों काट दिया, कितना रोमेंटिक मूट बना था तो शेर सुनो वहाए हमारे घर खुदा की खुद्रत है कभी हम उनको, कभी अपने घर को देखते है कौन है आप यह उसका बाप है आशा जी डाडी यह फरीदा शायरी के लावा और क्या क्या करता है फरीदा लड़की का नाम है डाडी ओ तो फिर यह फोन पर उल्टी सीदी बादे कौन कर रहा था तो को बेटी मैं जानती हूँ आप क्या कहना चाहते है डाडी मैं आपकी बेटी हूँ दुनिया की उचनी से अची तरह वाकिफ हूँ लेकिन अमर बहुत ही नेक और शरीफ लड़का है डाडी यह अमर वही लड़का ना जो तुमारी क्लास में पढ़ता है और एक बर चमंच से जी डाडी अमर वही लड़का है अरे उससी किस दिन घर पे दो बलाओ मैं उसके बारे में कुछ जानना चाहता हूँ आखरी तेरी जिंदी और भवेश्य का सवाल है आपको अमर के बारे में जो कुछ भी जानना है मैं आपको बता देती हूँ अच्छा ओ डाडी यो सो गुड हाँ तो भाई शाय साब क्या था हूँ शेर अरे शेरो शेरी छोड़ो ये बताओ कल क्या गुजरी भाई मेरी तो अच्छी गुजरी वागर डाडी की आवाज सुनकर सिट्टी पिट्टी गुम हो गई जनाब की चौक पड़े थे हुजूर चौक पड़ा था उस वक्त से अब तक बराबर चौक रहा हूँ पताने डाडी ने तुम्हारे क्या सो चौक है मेरे बारे में सोचा तो बहुत मगर अच्छा सोचा डाडी तुमसे मिलना चाहते हैं क्यों? क्यों तुम्हारे डाडी मुज से मिलना चाहते हैं । Ninja क्या मेरी फोटग्राफसर काम ने चलेगा क्या शादी के फेरे भी फोटो के सब लेने होंगे हूं इसका मतलब तुम्हारे पिता जी मान गए जाहू जाहू। 19 के तुम 20 के हम, आओ खेले सनम सनम 19 के तुम 20 के हम, मौका भी है तनहाई दे, उस पे क्यामत का आनम 20 के तुम 20 के हम, आओ खेले सनम सनम 20 के तुम 20 के हम, आओ खेले सनम सनम मौका भी है तनहाई दे, उस पे क्यामत का आनम 2022 मौका भी होते हम 22 के हम, आओ खेले साथ 23 के तुम 21 के खेले सेथ 21 के ओेले शेखनो 22 केल भाहरад 28 के, आओ तुम 22 के उस आइए मांगू अगर में तो क्या गलत वो सा तेरे रुख सार का पहले मिलन में तो प्यार का दत्तूर भी है ये जानम हो मांगू अगर में तो क्या गलत वो सा तेरे रुख सार का पहले मिलन में तो प्यार का दस्तुर भी है ये जानम वीस के तुम हो नीस के हम आखे ले सलम सलम मौगा भी है तनहाई भी उस पे कयामत का आनम Love me, oh love me not Yes, yes, you are in my heart Love me, oh love me not देखेगा कोई चो क्या हुआ दुनिया से कहगा पखार के हमको दिवाने है प्यार के हमको दाने का क्या हुआ दुनिया से कहगा पखार के हमको दिवाने है प्यार के हमको दाने का क्या हम आओ खेले सनम सनम उननिश के तुम बीश के हम मां मां भी है कैना आई भी उस पे कयामत का आनम Love me, oh love me not Yes, yes, you are in my heart Love me, oh love me not खो जाए कुछ देर के लिए हम एक दुझे को ठाम के भरते है दाए भी शाम भी कुछ राशनी भी है बत्तम खो जाए कुछ देर के लिए हम एक दुझे को ठाम के धरते है दाए भी शाम के कुछ राशनी भी है बत्तम आओ के ले सनम सनम उन्निश के तुम देश के हम मारा भी है तनाई भी उससे मयामन का आनम Love me, oh love me not Yes, yes, you are in my heart Love me or love me not Yes, yes, you are in my heart I am only love me I am only love me not You are in my heart I am only love me not I am only love me not I am only love me not वाइसाब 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 दारू आप पीन है और जटका मुझे लग रहा है कौन हो तुम मेरा नाम है उल्लू उल्लू के पठे गाली क्यों देते हैं भाइसाब भाग जाए यहां से वर्ना थोपड़ा तोड़ दूगा आप किसी के लिए के दादा है क्या शट आप दर गया भाई दर गया मेरा बाप भी दर गया पोलेश बड़े भाईया नमस्ते तुलाले अच्छा वह तु आ गया किरन कहा है कल साइधा से घर नहीं आया यह शोधा परेशान है कहां गया है वो बड़े भाईया बात यह किरन करदात को दारू केदे पर पकड़ा गया है क्या किसा धारू ख्याटते पर देवा सिंग किरन को लेकर आओ किरन और शराब पीने लगा है यह तो मैं सपने भी नहीं सोच सकती थी सपने अक्सर हकीकत से परे होते हैं सावितरी भाईया भाईया मरिया भगवान को साक्षिमान कर बता मैं यसी कौन सी घलती किया जो तुझी यह रास्ता अपना ना पड़ा मैंने माँ को वचन दिया था मुस्से ऐसी कौन सी भूल हो गई है तो तो जिश शराब पीकर परबादी के रास्ते बचाना बोला भाईया भाईया आपकी कोई गलती नहीं है आप तो मेरे लिए भगवान से भी बढ़कर है गलती तो मेरी किस्मत की है मेरी, मेरी नोक्री छोट गई है भाईया कुर भाईया किरन, इतनी सी बात से हार गया तू तुन्हे अपने बड़े भाईया को इतना कमसोर सब्जाया क्या अरे पगले मैं मरा नहीं हूँ तुम दुनों भाईयों के अपनी जान दे सकता हूँ भाईया क्यों रगो, बना दे इसे दूला मुंडी मरोड के ऐसा दूला बनाव साले को तूटे वे हाथ पर लेकर खोड़ी के बजा पाल की में जाए अगर ये पालखी में जाएगा तो आशा जी किस में जाएंगी अरे इन्हें तो हम उठा के ले जाएंगे अच्छा बुड़ी मरोड के अपना अपना नाम और पता लिख कर जेबो में डाल लो ताकि महले वाले पहचान कर घर तो पहुचा दें अबे ओ साले बहुता करता है हाँ अबे ओ साले की अबे पाले की कर garbage टुणे हुआ खुआ पुळआ हुआ हुआ गुद खुआ झाओंई अ जओन झाओ आए अाए टुआ खुआ हुआ, घर जित कर था दोटाh, अ तु przy statement कि संथा गुआ है अुआ हुआ किर दुआ हुआर क्या देख रही हो? सोच रही हो कि कहां बैठू? जी तो चाहता है तुम्हें अपनी पलकों में बैठा लूँ, मगर क्या करूं, बहुत तारी हूँ क्या? तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई जगा नहीं? तुम्हारे लिए इतनी सारे जगा है दिल में, लेकिन अपनी जगा भाबी के दिल में बना लेना ज़रा अमर, तुमका बाए, अरे, ये चोट कैसे लगी? किसको? हाँ, हाँ, ये चोट, हाँ, इस लड़की की वज़ा से लगी है मेरे बज़ा से? हाँ, ये जुट बोलता है, ये खुरी गुंडों से लड़ा था जरा इनसे पूछे किसकी वज़ा से लड़ा था, किसकी वज़ा से, बताओ इसकी वज़े से न, अकसर प्यार में ऐसा ही होता है जब दो दिल मिलते हैं, दुनिया की सारी बाते भूल जाते हैं भावी, तुम्हें क्या हो गया है? क्या हो गया है? वह मुझे नहीं, वह तुम्हें है प्रेम रोग बच्चो, प्रेम रोग तो तुम्हें पता चल गया है? जी हाँ तो यह बताओ कि मेरी पसंद तुम्हें कैसी लगी? मुझे तुम्हारी पसंद बहुत पसंद आई लेकिन अपनी पसंद का नाम तो बताओ आशा आशा मेरी बात ठीक है मगर अपने भाईया और बड़े भाईया भाबी बड़े भाईया को तुम पड़ा लेना और छोड़े भाईया को तो मैं अंदर करी लेता हूँ ऐसा? ओके चलो आशा अमर? अपने फीस नहीं भरी? कब भरोगे? जब तारीक निकल जाएगी? आप इतने अच्छे स्टुडेंट हो, एक्जाम में बैट नहीं पाऊगे ये सर्फ भावी, भावी हाँ अमर भावी एक दो सर्वे दो किसलिए? दो महीने से कॉलेज की फीस नहीं भरी है मेरे पास पैसे नहीं है अमर और तीन महीने से तो तुमारी भावी की भी तनखा का कुछ पता नहीं अरे दो चार दिन में पैसे मिल जाएंगे तो तेरी फीस देर देंगे अरे हाँ मर तनखा में देर सवेर तो होई जाती है ये शोधा ये थोड़े से पैसे रख लो बड़े भाईया इतने पैसे आप कहां से लाएंगे तुम ऐसी को देख रहे हो गई तुम दुनों नहीं तुमसे कहा था कि मैं कामाम बंद कर दू सुम मैंने दुकान बंद कर दी वो डेपोजिट के थोड़े से पैसे मिले थे सुमने लिया ठीक किया न मैंने आप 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 सब लोगों की पार्टी द्यू है दोस्तों मैंने एक डिवी तो हसल कर लिये लेकिन इस देश में डिवी हासल करने साथा इंपॉर्टन्ट है एक अच्छी नौकरी मिलना तो अच्छी नौकरी मिलना और डिगरी मिलना दो बाते हो गई यानि कि आप लोगों की दो पार्टी द्यू हो गई तो आप सब लोगों की दो पार्टी मिलेंगी एक नौकरी के लिए और एक डिगरी के लिए Congratulations, Amar Thank you भया, भया, मैं पास हो गया आरे वो तो होना ही था पास ही हुआ या तू मैं क्रास में फस आया हूँ शाबाज, Amar मा का आशिरवाद है तुम्हारे साथ उनकी मुरादें शरूर पूरी होगी आओ ना, डादी, ये Amar है आओ Amar आओ, बैठो Very congratulations आशिर ने बताए कि तुम first time हो Thank you sir अब क्या करना करना है? फिलाल तो service करना ही करना ही करना है लेकिन घरवालों का हाथ बटाना भी तो मेरा फर्स है खायला तो बहुत अच्छे है मगर Amar पहले अपनी जिन्दगी के बारे में सोचो जी घरवालों का हाथ अभी बटा सकोगे जब अपने पैरों पर खड़ी हो जाओगे अगर मैं तुम्हारी कोई मदद कर सको तो मुझे बताना तकल्फ मत करना अरे तुम यहां खड़ी क्या कर रही हो अमर पहली बार घर आए सो चैवे पिलाओ आओ अमर जाओ आपको मेरे कितनी खबर लाके दी मगर लगता है कि आप मेरा काम कभी नहीं करवाएंगे और मेरे मामा जी आशा की शादी उस उरू के पठ्थे के साथ करवा देंगे बुड़ी मरोड़के जब तक हम जिन्दा है वो बुड़ा अपने बेटी की शादी तुमसे ही करेगा अगर उसने कोई गड़बड की तो हम आशा को उठा लेंगे कैसा है कोनगा कैसा है कोनगा है यह बुड़ी बरोड क्या है है पोलिस की हड़ डायरी में हमरा नाम सोने के अच्छरों में लिखा है है ना मैं हमरा राका और हम कहीं भी डाल देते हैं टाका सर्मा जी हम से गुजारिश करें तो हम उस लोंड़े को काट के खा जाएंगे तुमरी मुंडी मरोड के शर्मा जी तो फिर कुछ कीजिए ना चमान तु हमेशा की तरफ बुद्धू का बुद्धू ही रहा अरे दाव तब लगाया जाता है जब हार जीत की दावर शुरू हो जाती है थोड़ा सबर कर सबर किरन किरन दुलारे ये लो पहले गाजर का हलवा खाओ तु है मेरी कसम भाभी तीन महिने से मैं देख रही हूँ उनकी तंख्वा भी नहीं आई तंख्वा कहां से आगी भाभी जब किरन की नौकरी ही चली गई क्या हाँ भाभी नहीं मालकी ने किरन को नौकरी से निकाल दिया है और उन्होंने मुझे बताया तक नहीं क्या बताता भाभी बेचारा वो तो वैसे ही भग परेशान है लेकिन इसमें किरन का कोई कसूर नहीं है यह सब किया कराया उस मैनेजर शर्मा का है भाभी आप मेरी एक बात मानो तो जाकर नहीं मालकिन से मिलो वो बहुत अच्छी है हाँ वो जरूर आपकी मुदद करेगी नमस्ते नमस्ते कौन हो तुम? क्या चाहती हो? आप ही मेरे घर को बरबादी से बचा सकती है यही बिंती लेकर मैं आपकी दर्वाजे तक आई हूँ हम तुम्हारे घर को बरबादी से बचा सकते हैं वो कैसे? जिन मजदूरों को आपने निकाला है उनमें मेरे पती भी हमने तो सब एक ही आदमी को निकाला है पाकी मजदूर तो अपनी मर्जे से काम छोड़ कर गए है जानती हूँ मगर जिसे आपने निकाला है वही मेरे पती है उनका नाम किरन है मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती है भगवान के लिए ऐसा अनर्थ मत कीजिए तुम चाह सकती हो यकीन मानिये आपको इनके खिलाफ आपके मैनेजर ने भढ़काया है वो तो इनसान के रूप में देवता है देवता आप किसी भी मजदूर से पूछ के देख लीजी दूसरों की मदद करना तो वो अपना धरम समझते हैं मगर आज उन्हें आपकी मदद की जरूरत है मालकिन आज तो घर की हालत ऐसी है कि चूला भी दोवत नहीं जलता उनके पास इतने पैसे नहीं कि वो अपने जिगर के टुकड़े अपने बेटे का इलाज करवा सके उनकी बेभसी मुझ से देखी नहीं जाती तरती हूँ कहीं कहीं कुछ करना बैठे मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ उन्हें नोकरी देकर मेरे सुहा को बचा लीजिए मेरे सुहा को बचा लीजिए मालके मैं बचन देती हूँ बहन तुम सदा सुहा कन रहोगी इसे जाद मैं कुछ नहीं कर सकती अरे बड़ भाया इस सब क्या है यह मैं क्या देख रहा हूँ बोलो बताओ तुम्हें मेरे खासम पर का देख आमार मैनत करने कुछ जोड़ी नहीं है और नहीं मैनत करने में तुर शर्म घर के हाला ठीप नहीं है किरन की नौकी छूट गई और मुन्हें की तेवर ठीप इतना सब कुछ वार आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया हाँ तुझे बता कि परिश्चान करने से क्या फाइदा होता तुर बढ़ने लेखने के दिने भगवान इसका बुखार तो बढ़ता ही जा रहा है घबराओं मत्य शुदा बड़े भई आते ही होंगे क्या कहा है डॉक्टर ने डॉक्टर इंजेक्शन तो देग्या है मगर दवाईयों के लिए क्लिनिक में बुलाया है तु यह बट़े बट़े क्या कर रहा है यह दवा ले क्या न बड़े भईया वो ओ हो यह ले जा कुछ खाने को दिया यह से कि नहीं शर्मा जी आप किरन का बच्चा उठाकर हम तक पहुचा सकते हैं आप कहे दे तो बच्चे के साथ साथ पूरे घरवालों को ऊपर तक पहुचा सकता हूं हमें सिर्फ बच्चा चाहिए यह रहे पच्चास हजार उरुपे त्रेला काम हो जाने के बाद ठीक है लेकिन मैडम क्या मैं पूछ सकता हूं कि उस बच्चे में आपकी क्या दिल्चस्पी है आप सिर्फ अपने काम से मतलब रखिए ठीक है ठीक है मैडम ठीक है यह है पूरे बीस हजार रुपे एडवांस काम बोलो जो काम मैं तुम्हें बताने जा रहा हूं वो बहुत मुश्किल है मुश्किल ना मैं हमरा राका हम कहीं भी डाल देता डाका किरन बाबु एक बात तो मानने ही पड़ेगी आप भायों में वाके में बहुत प्यार है वन्हा किसी और के बच्चे के लिए इतना था किसी और के बच्चे के लिए मैं मैं कुछ समझाने डॉक्टर साहब असल में वो बच्चा है तुम्हारा नहीं है क्या यह यह आप क्या कहरें डॉक्टर साहब हाँ उस राद तुम्हारे बड़े भहिया एक गर्बवती औरत को लेकर यहां आये थे यह बच्चा उसी औरत का है और तुम्हारी वाइफ ने एक मरे हुए बच्चे को चन्न दिया कोश में आने के बाद उसे कोई सद्वा न पहुँचे इसलिए तुम्हारे बड़े भहिया ने उस औरत का बच्चा तुम्हारी वाइफ की कोट में डाल दिया आप बता सकते हैं कि वो औरत कौन थी भाई उसे तुम्हारे भहिया लाय थे यहां उन्हें से पूछ लेना के कौन थी वो कोई तो रिष्टा होगा वरना इतनी हमदादी जताने के क्या ज़रूर थी उसे तुम्हारे भहिया लाय थे यहां उन्हें से पूछ लेना के कौन थी वो कोई तो रिष्टा होगा वरना इतनी हमदादी जताने क्या दुरू थी। असल में वो बच्चा तुमारा नहीं है। असल में वो बच्चा तुमारा नहीं है। के राने तुमारा नहीं है। के राने तु आज फिर शराप पी कया है। क्या हो गया तुझको तेरा बेटा घर में भीमार पढ़ा तु शराप पी कया है। ये मेरा बेटा नहीं है, ये क्या कह रहें आप? हाँ ये शुर्दा, ये हमारा बेटा नहीं है, पूछो इन से ये किस की नजाए जाना थे किरम खोश मे आ, आज तक भी होश था, मगर आज होश में आ गया हूँ। जिसकी मैं भगवान की तरह पूजा करता था, आज पता चला कि वो भगवान नहीं, शैतान है, तुम मारो, मारो, अरे मारते क्यों नहीं, अरे तुम क्या मारोगे, मैं तुम्हें धक्के मार मार के इसकर से बाहर निकाल दूगा, तुमने अपनी हवस पूरी करने के लिए, न क्या रिष्टा है तुमारा उस वरत के साथ, बोलो, अरे बोलते क्यों नहीं, अरे तुम क्या बोलोगे, तुम तो जूटे हो, पापी हो, मक्कार हो, अगर तुम सच्चे होते, तो इतना सुनने के बाद यहाँ एपल भी नहीं रुपते, कहीं जाका डूप बूपते जाता हूए, तु शान तो जाबाए, जाता हूए, जाता हूए, लगता मुझसे कुई भूलोगे, माँ, तेरे स्वर्ग जैसे कहर को नजर लग गए, मुझे माफ कर देना, माँ, मुझे माफ कर देना, बड़ भाईया, बड़ भाईया, रुप जाए, जाना दो, जाना दो आवी, यह सब क्या है, बड़ भाईया का है करन भाईया, करन भाईया उपड़े हुए सब, अर्मान दिल के सबने वो सारे, हुए राथ जल के अपनों ने ऐसी, ढोकर लगाई, तब रह गया है, मीटी में मिलके मधुबन प्यार का, अंगिना बाहाद का, खुशियो बरा, सौर्ग जैसा है, सौर्ग जैसा है अर्मान भाईया अर्मान प्यास धरने की कोई बात नहीं है मेडम, थोड़ी देर में होश आ जाएगा, फिर भी अगर कोई ऐसी ऐसी बात हो, तो मुझे टेलीफोन कर दीजेगा, अच्छा, तो मैं चलता हूँ तेंक यू, दॉक्टर साब लेके रहिए, आप कौन है, आपने मुझे पहचाना नहीं, मैं वही अभागन लड़के हूँ, जिसे आप एक राप हस्पतार ले गए थे वहाँ तुमने एक बच्चे को जनब देया था उस बच्चे को छोड़कर चले गई थे क्यों, क्यों छोड़कर चले गई थे क्या करती, बहुत मश्पूर थी मैं जाए जुलाद को लेकर, कहां कहां भात देगती मैं इसलिए मैंने आपना थे करने की कोशिश की आपने मुझे क्यों बचाया, मैं मनना चाहती हूँ लेकिन तुम क्यों मनना चाहती हो बेटी क्यों बदाओ बाबा, मैंने एक आपनी से थ्यार किया तुम उसके पच्छे के माँ पने और वो आदमी? उसे दूसरी शादी कर लेए ऐसे मकार और बुजदल आद्ली से बदला लेने के लिए तुम्हे जिन्दा रहना होगा क्योंके मेरी भी एक बेटी थी उसकी कहानी और तुम्हारी कहानी बिलकुल मिलती जिलती है उसने आत्मा हत्या कर ली लेकिन मैं तुम्हें मनने नहीं दूँगा अपनी सारी दौलत तुम्हारे नाम कर दूँगा लेकिन तुम्हें ऐस आदमी से बदला लेना होगा बदला लेना होगा बदला लेना होगा और इस तरह मैं बच गई पलाकों के दौलत के मालकिन बन गए मगर मेरे दिल में बदले की भावना पाग की तरह दहिक में लगी तुमने उस आदमे से बदला ले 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 रही हूँ मैं उसे तरपात तरपाग के मारूगी कौन है वा आदमे उसका नाम किरन है किरन, किरन दीवान तीननाची के अंतनों प्रे नहीं करता था आप उसे कैसे चाहते हैं? उसका कोई दोशने है, तुम्हारा गुहेंगार मतनी आप? हाँ मैंने उसे शादे के लिए मजबूर किया था आपने? हाँ भगवान के लिए लाबी निराली इस बच्चे को तुम अनात बनाकर वहाँ छोड़ाएं थी आज वही बच्चा अपने बाप के यहां पर लाए मेरा बच्चा? मेरा बच्चा जिन्द है? किरन मेरा चोटा भाई उस रात उसकी पत्मी यह शोधा ने एक मरे हुए बच्चे को जनम दिया था होश में आने के बाद उसे सद्मा न पहुंचे मैंने डॉक्टर से विंती करके तुम्हारे बच्चे को यह शोधा की कुट में ढलते तो फिर चलिए कही कुछ अनर्थ होने से पहले किरन के घप चलिए नहीं किरन को मुझे पर शक है क्यों बच्चा मेरा है मेरी नाचा है सावलात है इनके लिए मैंने अपनी खुश्यां अपना सब कुछ है बड़े भया आप पर लगा यह दाग मेहत होंगी किरन के घप चैम ही मैं दूर करूँगी आपसे एकी बिंती है आप यहीं रहे आपको मेरी कसर मुना मुन्ना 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 कोई हमारे मुन्ने को उठाकर लेगे है कौन लेगे हमारे मुन्ने को उठाकर कुछ वोलते क्यों नहीं मुझे नहीं मालूम और मालूम करना भी नहीं चाहता अगर आप मालूम करना नहीं जाते, तो मैं मालूम करके आता हूँ देखिए, ऐसे कठोर मत बनिये, बच्चा मा के बगर नहीं रह सकता वो हमारा बच्चा नहीं है, ना जाने किस बच्चलन औरत का पाप है वो वो बच्चन औरत? नहीं, देवकी जी तुम? शुक्र है, आपने मुझे पैच्चान दो लिया तो मुन्ना, मुन्ना मेरा बीटा है यह, यह मुझ से क्या हो गया देवकी? देवकी, भगवान जानता है मेरी मजबूरियों ने मुझे तुम्हे मुझ दिखाने के लाइक नहीं छोड़ा मुझरिम हूँ जो चाहिए सज़ा तेलो जानती हो, जब मैं तुम्हे गाउच कर आया तो जानती हूँ बड़े भाया ने मुझे सब कुछ बता दिया है उस रात मुन्ने को हस्पतान में अनाध राशुम के लिए छोड़कर मैं आत्म हत्या कंदी के लिए चली गई थी मगर भागवान ने मेरी खिसमित में और दुख लिए थे इसलिए मैं मर भी ना सकी बस देवकी बस, मुझे माफ कर दो हमारे मुन्ने को कोई बदमाश उठा कर ले गया है मैं मुन्ना और भाया को लेनी जा रहा हूँ ठेरो, कहीं जाने के जरूरत नहीं है तुम्हारे बड़े भाया मेरे घर में है और मुन्ना भी बहीं आता होगा देवकी, मैं तुम्हारे साथ चलूँगा नहीं केरन, इस वक मुनासिप नहीं है बात भी गुपर सकते है आप सोच क्या रहे हैं? मुन्हे को लेने नहीं जाएंगे हलो मैं शर्मा बोल रहा हूं देवकी जी काम हो गया? शर्मा जिस काममें एक हाथ डालता है वो पूरा हो जाता है इस काममें तो मैंने दोनों हाथ डाले थे काम 16 ने हो गया है तो कहा है वो बच्चा? उसे जल्दी यह लेओ हाँ हाँ, खिलाओना, खिलाओना, शीशे का खिलाओना इस वक्ट वो खिलाओना मेरे हाथ में है और मैं एक बिल्डिंग के बीसुए माले पर हूँ तुछ समझी? देखो शर्मा, पचास हजार रुपय मैं तुम्हें दे चुकी हूँ बाकी की देड़ लाख रुपय तुम यहां के लिए जाओ बच्चे का मुझ तक पहुँचना बहुत जरूरी है जानता हूँ, जानता हूँ एक बच्चे का अपने असली मा तक पहुँचना बहुत जरूरी है पचास हजार रुपया बच्चे को उठाने का और देड़ लाख रुपया उस बच्चे को तुम तक पहुँचाने का था लेकिन यह उस वक तक थे जब तक यह बच्चा किरन का था अब ये बच्चा एक करोड़ पती आवरा देवकी जी का है शीशे का खिलवना अब हीरे का बन चुका है सुनो अज शाम ठिक चार बजे एक ग्रिप केस में 20 लाक रुपिया डाल कर पुलीस की मदद मांगने की कोशिश मत करना वरना तुमारे जिगर के टुकड़े के टुकड़े टुकड़े कर दूँगा नहीं शेर्मा बगवान के लिए ऐसे मत कह रहा जो तुम कहते हो वह ही करूँगे मैं अक्यों लियाओंगे जितने पैसे तुम्हें चाहिए सब मिल जाएंगे गट गट करूब अलिए करूँपन कर्पस्क्या देवकी जी, मैं यहा हूँ मेरा बच्चा कहाँ है, पहले वो नोटों से भरा हुआ बैग मेरे हवाले करो रानी, मेरा बच्चा, बच्चा, बच्चा इनी जोपड़ों में से एक जोपड़े में है, अगर जरा भी चला की दिखाने की कोशिश की और बैग नहीं दिया, तो सब जोपड़े एक के बाद एक उड़ा दिये जाएंगे नहीं, नहीं, राका, बच्चे को बाहर बेजो, नमस्ते मेडम जी, लेकिन मेरा बच्चा, उबैग हमरे हवाले कर दो, बच्चा खुद बखुद ही बाहर आ जाएगा, एह, ये क्या बत्तमीजी है, ये बत्तमीजी नहीं है, हुजूर, ना में हमरा राका, और हम कहीं भी डाल देते हैं, डाका, आज तुम्रा नमबर है, उपिस्ताल खाली है, तो इससे कहा हो, खाली है, परिस्मा, छे गोली है, हमने कहा ना में हमरा राका, कुबाय की तर लाओ जल्दी से, नहीं, तो खुपड़िया में छे होल बना देंगे, यह राका, गहीं भी डालते हो राका? तो हमरा नाम है चमन्द, मुंडी मरोड के, चल, मैं यहाँ दे दे, यह जल नहीं तो गोली मार देंगे, चल राका जिस तरह तुम्हें शर्माजी की पिस्टोल खाली कर दी थी मुंडी मरोड के उसी तरह मैंने भी तुम्हारी पिस्टोल खाली कर दी मुंडी मरोड के हराम जादे गोलिया नहीं है ला देख ला जल दी ला अरे ना मैं हम्रा राका और डालेगा हम पर ये भूदिया डाका लगता है खाड़ी यू दिहां श्रू हो गया पहले तक तुझे पीटेंगे बबुआ कॉर टहँई ढईद तक बटहाई हो तक हॉदियाद टıtा हॉदिष .. Chiêu ओना तुझा झढ़झे बडं़ गॉदियाद तक है डालेगा हम थोदिशे के पीटेंगे चूदिया हॉदिया अ चीछ बगद कर देंडिक तूब तना! झाल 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 यहां से हिलने की कोई भी कोशिश मत करना वरना दाद खराब तो तंदुरुस्ती खराब और गोली चली तो सब की जिन्दगी खराब झाल झाल पाल आ दिन्योड... बाल बाल अगर पह़ ... Ma, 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 बाता! Ma, Ma, बाता! आजए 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 बचाओ, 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 मुन्ना, मुझे मेरी माँ की बचाना, मुन्ना मुन्ना, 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 मुन्ना माँ, माँ, मुन्ना, मुन्ना इस्पेटर साब, वो रहा, गर्प्टार कर लीजिए इस्पेटर छोड़ दो, एक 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 बुटी बरोल कि आता हुआ तैरी मुंटी दे मैं जेल में चलकर मरोल हुआ बेबी, नहाम हम्रा राका अब हम जेल में ही जाकर डालेंगे डाका दे जाओ इसको कौन सी जेल है भाई सब? देवकी देवकी जी इसे जन्दी चैस बता लेचलो भाई नहीं बड़े भाईया अब मुझे कहीं नहीं जाना है किरेट मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारे सुख जी सिकर को कर भाई करकी रग दिया नहीं देवकी बड़े बढ़े ने मुझे सब कुछ पता दिया तूश तुम्हारा नहीं परी तक दियर का था मुझे मुझे मैं तो तेरी बाँ कर आदे के बाएं की नहीं हो रहे इसे तुम उसे तरह पालोगी, उतना ही प्यार दोगी, जितना ये शोदामाने अपने पेटे को दिया था मैंने अपनी सारी दौलत इसकी नाम कर दिया तुम और तुम्हारा सुर्चे सगर सदा के लिए सलामत रहे देवकी जी देवकी देवकी जी मुझे माफ कर दो किरत देवकी देवकी जी जी ये शो दो दो प्योंग अंगिना बहार का खुशियों भरा स्वर्ग जैसा घर स्वर्ग जैसा घर मधु बन प्यार का अंगिना बहार का । मंधु करें स्वर्ग जैसा घर स्वर्ग जैसा घर तुम जैसा मधू